Hello everyone and welcome to the study iq मेरा नाम है तरौन और अब हम करेंगे Data Interpretation का Set No. 61 और इसमें हम डिसक्स करेंगे Boat and Stream per waste एक डियाई को ठीक है तो देखते हैं इसमें कॉशन का गवे न और आप हमारे Pen Drive Courses को यूज कर सकते हैं जो कि अविलिबल है इसमेड कोर्स के लिए अगर आपको उनके बार में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप N Numbers पर Contact कर सकते हैं या फिर आप हमारी Website पर भी जा कर देख सकते हैं ठीक? ओके सो सबसे पहले देख लेते हैं कि इस चार्ट में Given क्या है? फाइन यहाँ पर क्या दिया हुआ है Speeds in Still Water किसकी? तीन वोट्स की A, B और C की ठीक है? यहाँ पर कह देख यहाँ यहाँ पर B की वैली दिया है मतलब क्या? Speed of boat in Still Water दिया तीन वोट्स की A B और C की ठीक है? और किस-किस दिन Monday को कितनी होती है? Tuesday को कितनी होती है? Wednesday, Thursday और Friday को कितनी कितनी होती है? वो यहाँ पर दिया है बतलब जैसे कि अगर मैं मंडे को बात करूँ तो मंडे को जो Speed of the boat in Still Water है किसकी? A की वो कितनी दिया है? 50 दिया है Fine Similarly अगर मैं बात करूँ B की ठीक है? Monday को Speed of the boat in Still Water कितनी दिया है? 60 दिया है C की कितनी दिया है? 40 दिया है Fine यह चीज़ समझ में है न आपको data समझ में आ है इसमें क्या given है? अब इसी पर बेस्ट questions हैं तो देखिए पहला question करते है Okay, so first question में क्या given है? उस नम से बोला है If C travels 2 hours upstream and 3 hours downstream on Friday So average speed of its entire journey becomes 63 km per hour How much distance will both B covers on Friday by traveling 5 hours upstream? Okay So question क्या according given क्या है? उसने हम से यह चीज़ बोली है कि अगर जो C है वो travel करता है 2 hours upstream में? ठीक है तो अगर मैं बात करूँ किसकी जो time लेता है कौन C upstream में? ठीक है वो कितना? 2 hours Similarly, जो time लेता है कौन C downstream में कितना लेता है वो? 3 hours लेता है और यह कब दोनो? 5 hours upstream अच्छा उसने हम से यह पूचा है कि हमें बताना है कि कितना distance boat B cover करेगी ठीक है upstream में कब Friday को ही? अगर वो चलती है कितना? यह आप फाइन आट करना है अगर वो चलती है? 5 hours ठीक है जो time लेता है कौन B upstream में वो कितना लेता है? 5 hours लेता है ठीक है? आप देखिए यह बराबर किसके होगा? यह बराबर होगा speed of boat B upstream में into time of boat B upstream में ठीक है? यह आपको already given है यहाँ पर fine अगर मैं इसकी बात करूँ मतलब क्या? speed of boat B upstream में वो बराबर किसके होगा? वो बराबर होगा boat की speed किसकी? B की ठीक है? माइनस stream की speed की? ठीक है और यह कप की बात हो रही है? यह बात हो रही है Friday की है ना? यह दो बात हो रही है अच्छा तो अगर हम इस question को करेंगे तो किस तरीक से कर सकते हैं? देखिए हम जानते है average speed बराबर किसके होता है average speed बराबर होता है total distance upon total time के ठीक है? अगर मैं बात करूँ average speed तो वो कितने देवी है? 63 देवी है ठीक है? अगर मैं totals distance की बात करूँ तो यहां पर total distance क्या हो जाएगा? अगर मैं total distance की बात करूँ तो वो बो कितना लाएगा? हम निकाल सकते हैं कि वो upstream में कितना चला? speed of sea in upstream into time of c in upstream plus speed of c in downstream into time of c in downstream इसके बराबर होगा न, total distance divided by total time कितना हो जाएगा time जो लगा c को upstream है plus time जो लगा c को downstream है ठीक है न, तो इसको मैं कहा लिख सकता हूँ 63 is equals to ये कितना हो जाएगा बता हिए अगर मैं इसकी बात करूँगा तो वो जाएगा इसको मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ठीक है b, मतलब speed of boat in still water of c, ठीक है minus stream की speed fine, इसी के बराबर होगा न और यहाँ पर क्या, ये कितना दिया हो, हमें 2 दिया हुआ है, बतलब क्या लिख सकता हूँ 2 into अगर मैं बात किसकी करना है, Friday की न तो Friday को अगर मैं बात करूँ, c की, ठीक है Friday को c की still water में speed कितनी है वो दिया है, 60, मतलब क्या 2 into 60 minus s यही तो होगी न, क्या, speed of the boat and upstream, ठीक है अच्छा, प्लस अब अगर मैं बात करूँ, downstream में तो वो कितना हो जाएगा वो यह सेम चीज, इसकी speed कितनी है, 60 plus s into यह downstream में कितना time रहता है 3 divided by, total time कितना हो जाएगा total time हो जाएगा, यह plus यह, मतलब 5 ठीक है, आच्छा, इसको देखिए मैं क्या लिख सकता हूँ यह जाएगा आपके पास कितना यह जाएगा 5, 1 carry 315 is equals to 120 minus 2s plus 180 plus 3s fine, यह कितना जाएगा 300, और यह जाएगा 15 is equals to s, s की value कितनी है आपके पास 59, ठीक है s की value हो जाएगा 59, in that case इसकी value कितनी हो जाएगा आपके पास देखिए अगर मैं बात करूँ कि b की, तो b की speed still water में कितनी है वो यह दी हुए, यह कितनी हो जाएगी 46 हो जाएगी, sorry, 42 हो जाएगी कितनी हो जाएगी, 42 glometer ठीक है, यह कितनी है 42 minus s की value कितनी है 59, ठीक है तो यह कितना होगा आपके पास यह होगा आपके पास 7 और 27 होगा ठीक है, तो आप इसकी value निकाल लीज़े अप, इसकी value क्या हो जाएगी आपके पास, इसकी value जाएगी 27, इंटु time कितना देवा था 5 hours तो यह कितना जाएगा आपके पास 35, 3 carry, 2 135, मतलब इसका right answer क्याएगा C1 is the right answer upstream and downstream journey time of boat B on wetness day is 5 to 3 okay and speed of the stream is 6 km per hour then what was the average speed of total upstream and downstream journey of boat B on wetness day okay, so question के अपके given के है, उसने हम से यह चीज़ बोलिये कि जो ratio है किसका upstream or downstream journey time का, किसका boat B का wetness day को वो कितना दे हो यह दिया है मतलब क्या जो time लगता है upstream में किसको boat B को ratio time लगता है downstream में किसको boat B को कब की बात हो रही है wetness day की ठीक है, वो कितना दे हो है 5 to 3 दिया हुआ है और इसने क्या वाला है कि जो speed है किसकी stream की वो कितना दे हो यह 6 km पर हार मतलब क्या, S की value कितना दे है वो दिया 6 km पर हार okay और इसने क्या वाला then what was the average speed of total upstream and downstream journey of boat B on wetness okay और इसने हम से क्या बज़चा है कि average speed हमें निकालनी है ठीक है किसकी निकालनी है boat B की find wetness देखो तो यह question हम किस तरीके से कर सकते है देखिए अगर हम बात करें wetness देखो speed of boat B वो कितनी है देखिए still water में 46 है न कितनी दिवी है 46 दिवी है इसका मतलब क्या है अगर हम बात करूं B की value ठीक है boat B की वो कितनी दिवी है वो दिए 46 km ठीक है और यहाँ पर s की value कितनी आपके पस 6 है हम इसके मतलब क्या है अगर मैं लिखना चाहूं तो speed of boat B in upstream वो बराबर किसके होगी यह minus यह मतलब 40 के ठीक है और speed of boat in downstream वो बराबर किसके होगी यह plus यह मतलब क्या 52 के इसी के बराबर होगी न ठीक है अच्छा अब देखिए average speed बराबर किसके होता है average speed बराबर होता है total distance upon total time के ठीक है अगर मैं total distance निकाल लाता हूं तो मैं total distance कैसे निकाल सकता हूं speed of boat B in upstream into जितना उसे time लगता है upstream में इसी के बराबर plus speed of boat B in downstream into time जो उसे लगता है downstream में इसी के बराबर हो बना total distance मतलब क्या अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो क्या लिख सकता हूं speed of boat B in upstream कितनी है 40 into जो से time लगता है इसके according मान लेता है यह 5K और यह कितना यह 3K ठीक है into 5K plus 52 into 3K ठीक है divided by total time क्या हो जाएगा यह plus यह मतलब 8K fine तो यह कितना होगा अपके बास 200K plus 6 15 K upon 8 K ठीक है यह कितना हो जाएगा अपके बास 6 5 3 upon 8 ठीक है यह कितना हो जाएगा अगर मैं इसको solve परता हो ठीक है times 0.5 ठीक है मतलब क्या 44.5 km per hour यह क्या हो जाएगा उसकी average speed हो जाएगी fine इसका right answer क्या हो जाएगा अगर A1 is the right answer ठीक है I hope समझ में आऊगा ना next question देखते है देखिए next question क्याएगा इन उस्तरम से पुला है if the ratio of upstream distance covered by boats B and C in 5 hours each on Thursday was 7 to 8 okay then what was the speed of stream on Thursday okay so question क्या और ने के मिन क्या उस्तरम से यह चीज़ बोड़ी है कि जो ratio है किसका upstream distance का ठीक है जो distance है upstream में किसका boat B और जो distance upstream में है boat C का ठीक है 5 hours में कितने में time दिया हुए 5 hours में कब Thursday को वो कितने दिया हुए 7 is to 8 दिया हुए ठीक है उस्तरम से का मिला है what was the speed of the stream on Thursday उस्तरम से speed of the stream पूछिए अब दिखिए यहां पर क्या है timing के एकर में बात करूँ तो timing same है न ठीक है जब कभी भी आपका time constant होता है in that case distance directly proportional होता है speed के ठीक है मतलब क्या जो distance है boat B का upstream में divided by जो distance है C का upstream में वो बराबर किसके होगा जो speed है B की upstream में divided by जो speed है C की upstream में उसके बराबर होगा ठीक है मतलब क्या यह बराबर किसके होगा 7 by 8 के होगा ठीक है अगर मैं इसकी बात करूँ तो यह बराबर किसके होगा हम बात किसकी करें Thursday की न Thursday में boat B की speed क्या हो जाएगी still water में? वो है 50, ठीके, बतलब क्या ये बराबर किसके हो जाएगा? 50 minus S के, ठीके, similarly अगर मैं इसकी बात करूँ, तो ये बराबर किसके हो जाएगा? C की speed किती है? वो है 55, तो 55 minus S के, ठीके, तो इसको लिख लिजे, 50 minus S divided by, 55 minus S is equals to 7 by 8, ये कितना हो जाएगा? ये जाएगा आपके पास 400 minus 8S is equals to 5, 35, 35, 38 minus 7S, ठीके, ये कितना हो जाएगा? 15 is equals to S, S की value कितना है आपके पास? 15i, ठीके, उसने हम से क्या पूचा है? उसने हम से पूचा है कि stream की speed, मतलब कि S की ही value पूची तो इसका right answer क्या हो गया? C1 is the right answer, clear है? I hope समझ में होगा ना? Okay, next question देखते हैं देखिए, next question में क्या पूचा है? उसने हम से पूचा है, if upstream distance covered by boat A on Monday in 5 hours is 20 km more than the downstream distance covered by boat A on Monday in 3 hours, okay, and speed of the stream on Tuesday was 50% more than the speed of the stream on Monday, then what will be the total distance covered by boat C on Tuesday traveling 4 hours against the stream? Okay, so question के according given क्या है? उसने हम से यह चीज़ बोलिया है कि जो upstream distance है, जो cover कौण करता है? boat A, Monday को, ठीक है? 5 hours में, वो 20 km जादा है किस से? जो downstream distance cover करता है कौण? Same boat, boat A, Monday को 3 hours में, मतलब क्या? जो distance cover करता है A, upstream, ठीक है? कितने hours में? 5 hours में, वो 20 km जादा है किस से? जो distance cover करता है A, downstream, 3 hours में, ठीक है? किसके बराबर है? 20 km के, समझ में है न, मतलब क्या? जो distance cover करता है A, upstream, 5 hours में, वो क्या? वो 20 km जादा है किस से? जो distance cover करता है A, downstream, 3 hours में, ठीक है? दौनों का difference कितना होगा? 20 km के बराबर होगा अच्छा, और उसने का बला कि, जो stream की speed है Tuesday को, जो stream की speed है Tuesday को, वो बराबर किस के? वो 50% जादा है किस से? मतलब 3 by 2 है किस से? जो stream की speed है Monday को? ठीक है? और उसने हम से पूचा का है? हमें पताना है, what will be the total distance covered by boat C on Tuesday, traveling 4 hours against the stream? अच्छा, हमें distance बता करना है किसका? कि boat C कितना travel करेगी? against the stream, इसके वादर up stream में, यह हमें find out करना है कब? उसने time कितना देगा है? जो time लेगा C up stream में कब? 4 hours, और यह किस दिन की बात हो रही है? Tuesday की बात हो रही है, ठीक है? तो इसको हम कैसे कर सकते हैं? देखिए, यहाँ पर बात किस की हो रही थी? Monday की बात हो रही थी, अच्छा, तो अगर मैं Monday की बात करो, तो Monday को A की speed कितनी है still water में? 50 है, मतलब क्या है? इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? speed of A in upstream into time of A in upstream, ठीक है? minus, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? speed of A in downstream into time of A in downstream is equals to 20 के बराबर, ठीक है? इसको मैं क्या लिखूँगा? देखिए, इसको मैं लिखूँगा 50 minus S into time जो लगता है A को upstream में वो कितना है? वो है 5 minus, अगर मैं इसको लिखूँगा तो क्या लिख सकता हूँ? 50 plus S और यहाँ पर इसको time कितना लगता है? 3 hours is equals to 20, ठीक है? तो यह कितना हो जागा? यह जागा 220, 250 minus 5 5S minus 150 minus 3S is equals to 20 के? ठीक है ना? इसको अगर मैं solve कर तो यह कितना जागा? आपके पास 100, 100 वैसे 20 के कितना है? 80 is equals to 8S, S परावर किसके वाजा है का? 10 km परार के? ठीक है, अब हमें क्या find out करना है? हमें find out करना है इसकी value, तो इसकी value हम कैसे निकाल सकते है? देखिए, यह यहाँ आपर जो हमारे पास stream की speed आई, वो कब आई? वो Monday को आई ना? तो अगर मैं Tuesday को stream की speed निकालना चाहूं तो वो किसके परावर हो जाएगी? 3 by 2 into 10 मतलब 15 km पर आर के हो जाएगी? ठीक है, C के परावर होगी ना? और अगर मैं बात करू, speed of C in upstream कब Tuesday को तो वो परावर किसके हो Tuesday को C की value कितनी है? वो है 45, तो 45 minus 15, मतलब भी कितना होगा पकर 30? ठीक है, अब अब अगर मैं कोई distance निकाला है तो बारावर किसके हो जाएगा? वो बारावर हो जाएगा 30 into 4 मतलब 120 km, तो इसका right answer के हो जाएगा? B1 is the right answer, ठीक है? I hope समझ में आऊगा ना? next question दिखते है, दे ratio of total upstream distance covered by all three boards on Wednesday in one hour to total upstream distance covered by all three boards on Monday in one hour was 50 to then, what was the ratio of the total downstream distance covered by all three boards on Wednesday in one hour to the total downstream distance covered by all three boards on Monday in one hour? कि जो stream की speed है कब Monday को वह बुराबर किसके है जो stream की speed है कब, Wednes Day को ठीक है और इसने क्या बुला कि जो रचो है किछ रचमका upstream distance तो ट्रेविल करा तीनो बोटों ने, ठीक है 닝 voyage Day को 1 गहंते में और जो रचमका upstream distance जो अने चमका कए तीनो बोटों ने, Monday को जो cover करा अब stream में all boats ने ठीक है कितने में वन हार में कब Wednesday को ठीक है divided by जो distance cover करा up stream में all boats ने one हार में कब Monday को ठीक है वो बराबर किसके वो बराबर है 50 upon 57 के ठीक अगर मैं distance निकालूँगा अब stream में Wednesday को तीनों boats का तो वो बराबर किसके हो जाएगा जो speed है किसकी boat A की upstream में into जो उसने time लिया time कितना लिया 1 hour लिया न प्लस जो speed है किसकी boat B की upstream में into कितना time लिया 1 hour प्लस जो speed है किसकी boat C की upstream में into 1 hour total distance C के बराबर होगो न कब? Wednesday को similarly अगर मैं Monday को भी बात करूँगा तो Monday को भी इतना ही होगा divided by speed of boat A in upstream into 1 plus speed of B in upstream into 1 plus speed of C into upstream into 1 ठीक है C के बराबर होगा बस ये बात किसकी और ये Wednesday की और ये बात किसकी और ये Monday की ठीक है तो ये बराबर किसके हो जाएगा देखिए अगर मैं इसकी value निकाल लूगा तो इसकी value किसके बराबर होगी बात किसकी और ये Wednesday की तो Wednesday को B की value कितने हो जाएगी बोई देखिए 40 40 minus S plus ये कितना हो जाएगा 46 minus S plus ये कितना हो जाएगा 50 minus S divided by मंडे की अगर मैं बात करूँ तो मंडे को 50 minus S plus 60 minus S plus 40 minus S ठीके ये बात किसके देखिए इन सब को add कर लीजे ये कितना हो जाएगा आपके पास 90, 90 और 136 और ये कितना हो जाएगा आपके पास ये जाएगा minus 3S divided by ये कितना हो जाएगा ये जाएगा 110, 150 minus 3S is equals to 50 upon 57 ठीके इसके बाराबर होगा अगर मैं इसको solve करूँगा तो मिरे पास S की value कितना है कि देखिए यहाँ से S की value आएगा आपके पास 12 km पर आर ठीके अगर आपके पास S की value कितना है 12 km पर आर आर आई आपको क्या निकाला है अब आपको downstream में total distance निकाला है कब Wednesday को एक कंटे में और कब Monday को एक कंटे में ठीके वो भी इसी के बाराबर हो जाएगा बस उसमें हमें क्या करना पड़ेगा 40 plus S 46 plus S 50 plus S यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा 50 plus S 60 plus S 40 plus S जो time लगेगा A को downstream में प्लस speed जो B की है downstream में into जो time लगेगा B को downstream में प्लस speed जो C की है downstream में into जो time लगेगा C को downstream में अब ये तो तीनो value कितनी है A की एक हार है ठीके बस हमें इसकी तो value इन फाइन आउट करनी है तो इसकी value क्या जाएगी देखिए इसकी value अगर हम बात करें कब when does day को तो देखिए when does day को वही चीज़ है हमें बस simply क्या करना है इसमें plus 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 करना है मतलगा 40 plus s ठीक है plus 46 plus s plus 50 plus s हाँ similarly हम Monday को भी कर सकते हैं अगर हम Monday की भी बात करें तो भी बराबर किसके होगा वो बराबर को देखिए यहाँ पर यह किसके बराबर हो जाएगा यह बराबर हो जाएगा 50 plus s plus 60 plus s plus 40 plus s ठीक है तो यह अगर मैं देखूंगा यह हो जाएगा 136 plus 3s और यह बराबर किसके हो जाएगा 150 plus 3s ठीक है तो यहां से s की value कितनी है s की value 12 तो इसको लिख लिख लिजे अगर मैं इसको लिखूंगा तो 136 plus 36 divided by 150 plus 36 यह कितना देगा अपके पस 2 1 carry 7 1 divided by 6 8 1 ठीक है इसको अगर मैं solve करते हो देख इतना देगा अपके पस यह देगा 8 times 6 times यह देगा 9 times 3 times तो इसका right answer गया जगा 86 upon 93 86 upon 93 मतलब A1 is the right answer fine so I hope आपको समझ में आयोंगे आज जितने भी मैंने आपको questions करा है thank you so much आपके पस्टेजह boss आपको समझ में आपके नपके बूल सुम्हा आपके पस्टेज़ से फ़िए सेख यह देटार्ण तो आपके देगा आपके अव्या देगा तो रहाँ आपके पस्टेश्स जब खिर झाफरप्डर में पुझार में ते दिझा येडि़ जिए दूब्लके लो खोगरे छिए ते टुझारं जोग सबस्टाइबना जोगना कम पुझार धिसंदान प्रोगरे ते टोगरें लोगरी जेश्टना कार्णक खिते हैं प्रिकाच्च्च्च्च्च्च्च्छ प्रिकाच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् प्पक कर दोता है झाल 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 झाल